नए साल का आगाज हो गया है, लेकिन नया साल 2020 कई राशियों पर प्रभावकारी रहेगा। एमपी न्यूज पर पंडित रामचंद्र शर्मा वैदिक आपको बता रहे हैं कि ये नया साल 2020 किन-किन राशियों के लिए खास रहेगा। देखिए इस खास रिपोर्ट में।
सर्व विघ्न हरम देव सर्व विघ्न विवर्जितम सर्व सिद्धि प्रदातारम वंदे हम गणनायकम, वंदे हम गणनायकम। वैसे तो भारतीय नववर्ष का आरंभ चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से अर्थात गुड़ी पड़वा से होता है, किंतु पाश्चात्य नववर्ष का आरंभ आज से हो रहा है। रवि योग, सिद्धि योग, बुधवार, ये सब जो है यह संकेत दे रहे हैं कि पूरा वर्ष कन्या राशि को समर्पित है, गणेश जी को समर्पित है। पाश्चात्य नववर्ष का आरंभ सामान्यतः कन्या लग्न में होता है और लग्न का मालिक, लग्न का स्वामी स्वयं बुध है और वर्ष का आरंभ भी बुधवार से हो रहा है। वहीं भारतीय नववर्ष यानी गुड़ी पड़वा बुधवार से ही नए वर्ष का आरंभ होगा। संयोग देखिए, नए वर्ष का राजा बुध रहेगा, वहीं मंत्री जो है चंद्रमा रहेंगे। नववर्ष केंद्र सरकार की परीक्षा लेगा एवं चुनौतियों भरा वर्ष होगा। यह वर्ष बुद्धिजीवियों का वर्चस्व बढ़ाएगा, साथ ही कला, साहित्य और खेल के नाम रहेगा 2020। धर्म, अध्यात्म और योग की पताका फहराएगा। धर्म की राजनीति तेज होगी। कन्या लग्न से प्रारंभ हो रहा नववर्ष निश्चित रूप से देश और दुनिया के लिए कुछ अलग होगा। यदि हम नववर्ष की कुंडली की चर्चा करें तो कन्या राशि का स्वामी बुध जो है चतुर्थ भाव में धनु की राशि में है और धनु की राशि अर्थात बृहस्पति की राशि होती है। धर्म की राजनीति तेज होगी।
धर्म की राजनीति जब तेज होगी, वहीं धर्म और अध्यात्म का जो है मिलन होगा, धर्म और अध्यात्म का मिलन होगा। देश और दुनिया में भारत का नाम धर्म और अध्यात्म में बढ़ेगा। पाश्चात्य नववर्ष में बारह राशियों के लिए अलग अलग जो है भविष्यफल बताया है। 24 जनवरी से शनिदेव यानी दंडाधिकारी धनु से मकर राशि में प्रवेश करेंगे और वृषभ और कन्या राशि के जो जातक हैं वो ढैया शनि से मुक्त होंगे। वहीं जो है वृश्चिक राशि के जातक शनि की साढ़े साती से मुक्त होंगे। मिथुन और तुला राशि के जातक शनि की ढैया के प्रभाव में रहेंगे। वहीं धनु, मकर और कुंभ राशि के जातक शनि के साढ़े साती के प्रभाव में रहेंगे। वर्ष बुध प्रधान रहेगा। बुधवार से प्रारंभ हो रहा है। वर्ष का राजा बुध है। नव वर्ष और पाश्चात्य नववर्ष दोनों जो है बुधवार से प्रारंभ हो रहे हैं। नया वर्ष देश और दुनिया के लिए कुछ खास होगा। यदि हम मेष राशि की चर्चा करें तो मेष राशि के लिए वर्ष जो है राजयोगकारी होगा। मेष राशि का स्वामी मंगल है। इनके लिए लाल कलर जो है वर्ष के अंदर विशेष सुखद रहेगा। वृषभ राशि की यदि हम चर्चा करें तो वृषभ राशि का स्वामी स्वयं जो है शुक्र है और इस राशि के लिए ये राशि के जातक जो है कला प्रेमी होंगे। इस राशि के जो बुद्धिजीवी होंगे उनका वर्ष में वर्चस्व बढ़ेगा। तीसरी राशि है ज्योतिष में मिथुन राशि और मिथुन राशि का स्वामी स्वयं बुध है। बुधवार से नया वर्ष प्रारंभ हो रहा है। इस राशि के जातकों के लिए यह वर्ष जो है आनंददायी रहेगा, सुखदायी रहेगा। नई सौगातें जो है इस राशि के जातकों को प्राप्त होगी। ज्योतिष में चौथी राशि है कर्क राशि और कर्क राशि जलीय तत्व की राशि है और इस राशि का स्वामी जो है चंद्रमा है। वही जो है नव वर्ष का जो मंत्री है वो भी चंद्रमा रहेगा। धर्म के प्रति रुचि बढ़ेगी, महिलाओं का सम्मान होगा। वहीं जो है इस राशि के जो जातक जो हैं मानसिक रूप से कुछ विशेष स्वस्थ दिखाई देंगे। ज्योतिष में पांचवी राशि है सिंह राशि और सिंह राशि का स्वामी जो है सूर्य है। और इस राशि के जातकों के लिए ये जो कलर जो इस वर्ष महत्वपूर्ण रहेगा, शुभ फलदायी रहेगा, वह रहेगा लाल कलर, सुर्ख लाल कलर। इस राशि के जातकों के लिए वर्ष जो है चुनौती भरा रहेगा। कुछ कष्टों का सामना भी इस राशि के जातकों को करना पड़ सकता है। छठी राशि है कन्या राशि और कन्या राशि का स्वामी भी जो है बुध है। यह राशि के जातक जो है इन्हें अकस्मात धन की जो है प्राप्ति होगी। वर्ष के अंदर अर्थव्यवस्था सुदृढ़ होगी। वहीं जो है नई भौतिक सुख सुविधाओं से ये लोग किसी भी प्रकार वंचित नहीं रह सकेंगे। सातवीं राशि है तुला राशि और तुला राशि का स्वामी शुक्र है। इन लोगों के लिए जो है चमकीला कलर जो है विशेष फलदायी रहेगा। सफलताएं इनके चरण चूमेगी। तुला राशि के जातक जो है उनके लिए जो है नए वर्ष के अंदर जो है मार्च से लेके और नवंबर तक का समय कुछ जो है कष्टदायी रहेगा। इस समय भगवती की आराधना करें, माँ दुर्गा की आराधना करें। ज्योतिष में आठवीं राशि है वृश्चिक राशि और वृश्चिक राशि का स्वामी स्वयं जो है मंगल है और इस राशि के लिए मेहरून कलर, कत्थई कलर जो है विशेष शुभ फलदायी रहेगा। वृश्चिक राशि की जो नए वर्ष के अंदर इन्हें कुछ नई सौगातें प्राप्त होगी। इस राशि के विद्यार्थियों को न परीक्षा में सफलता जो है शीघ्र प्राप्त होगी। नवी राशि है धनु राशि। धनु राशि का स्वामी जो है स्वयं बृहस्पति है। इन्हें पद और प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। नई सौगातें इन्हें जो है वर्ष में प्राप्त होगी। दसवीं राशि है मकर राशि। मकर राशि का स्वामी स्वयं शनि है। वर्ष में भाग्य इनका जो है साथ देगा। काला और नीला कलर इनके लिए वर्ष में शुभ रहेगा। ग्यारहवीं राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि का स्वामी शनि है। उन्हें परिस्थितियों के अनुकूल जो है इस राशि के जातकों को कार्य करना होगा। वहीं जो है ऐसे जो जातक हैं उन्हें न्याय प्रिय रहना चाहिए और स्वार्थ की भावनाओं का त्याग कर राष्ट्र प्रेम की भावना जो है मन के अंदर सजोना चाहिए। ज्योतिष के अंदर बारहवीं राशि है मीन राशि। मीन राशि नई योजनाओं का क्रियान्वय हो, क्रियान्वयन होगा। वही जो है यह वर्ष जो है उनके लिए अत्यंत शुभ फलदायी रहेगा। नववर्ष कुंडली में चतुर्थ भाव में पंचग्रही युति बन रही है। भारत पाक के रिश्ते कमजोर और कमजोर होंगे। भारत और चीन के राजनीतिक संबंध इस वर्ष कुछ नया कर पाएंगे। भारत और चीन के व्यावसायिक संबंधों की स्थिति यथावत बनी रहेगी। वहीं भारत रूस के संबंधों की यदि हम चर्चा करें तो मकर राशि का शनि टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में कुछ नया जो है कर सकता है। वहीं अमेरिका के ट्रम्प्स अपना जनाधार जो है खो सकते हैं। देश के कुछ बड़े उद्योगपति आर्थिक संकट के चलते परेशान हो सकते हैं। यदि कुल मिलाकर हम चर्चा करें तो 2020 जो है चुनौतियों भरा होगा और संघर्ष की दास्तां जो है बयां कर रहा है। भारत के बुद्धिजीवियों का सम्मान होगा, उनका मान बढ़ेगा। पूरे विश्व में भारत पर आध्यात्मिक और सांस्कृतिक जो है छवि साफ दिखाई देगी। राजनीतिक उठापटक तेज होगी। महंगाई एवं बेरोजगारी का ग्राफ बढ़ेगा। केंद्र सरकार के नित नए नए नियम कानून जनता को दुविधा में डाल सकते हैं। वहीं सरकार की साख भी जो है कमजोर होगी। वर्ष में दो सूर्य एवं चार चंद्र ग्रहण होंगे, जिसमें एक सूर्य और एक चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा। 25 मार्च 2020 से हमारा भारतीय नववर्ष विक्रम प्रारंभ होगा। वहीं इसका राजा बुध रहेगा, मंत्री जो है चंद्र रहेगा। बुध और चंद्रू वैसे तो परस्पर शत्रु हैं। छल कपट की राजनीति तेज होगी, अपराधियों का भंडाफोड़ होगा और सरकार अपनी लोक लुभावन नीतियों से जनता को आकर्षित करने का प्रयास करेगी। कुल मिलाकर नया वर्ष जो है केंद्र सरकार की परीक्षा लेगा। प्राकृतिक आपदाओं एवं नई नई संक्रामक बीमारियों से जनता त्रस्त होगी तथा धर्म और अध्यात्म की राजनीति तेज होगी। नए वर्ष की मंगल कामनाएं हमारे सभी दर्शकों को, एमपी न्यूज़ के सभी दर्शकों को नया वर्ष जो है मंगलमय हो। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः।
सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग भवेत्। अपुत्रा पुत्रिणः सन्तु, पुत्रिणः सन्तु पौत्रिणः, अधना सधना सन्तु, जीवन्तु शरदा सतम। मंगल कामनाएं।